श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? 24 मई को ज्येष्ठ मास के पवित्र महीने का मंगलवार है, दूसरा मंगलवार है। सर्वार्थ सिद्धि योग भी है और विषम योग भी है, दोनों ही दुर्लभ योग हैं और दुर्लभ संयोग हैं। ज्येष्ठ मंगलवार के दिन ही हनुमान जी हमारे प्रभु श्री राम से मिले थे, इसीलिए हनुमान जी आज प्रसन्न मुद्रा में होते हैं। इसीलिए हमें कुछ ना कुछ उपाय करना चाहिए ताकि हमारे जीवन के कष्ट संकट जो हैं वो संकट मोचन हर ले। तो बहुत ही आसान सा उपाय है। करना क्या है, आपको किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाना है, लेकिन कुछ सामग्री लेकर के जाना है। सबसे पहली बात तो ये है कि आज के दिन आपको एक आम का पत्ता लेना है और साथ में आपको एक लाल कलर का धागा लेना है। रेशमी धागा ले लें, सूती धागा ले लें या मोली का जो धागा आता है ना वो भी ले सकते हैं। अब आपको आपकी हाइट के अनुसार आपको वो काट लेना है। साथ ही में आपको एक दीपक लेना है और उसके अंदर सरसों का तेल डालना है, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें लेकर के आप हनुमान जी के मंदिर में जाएंगे। अब आपको क्या करना है, जो आप आम का पत्ता लेकर के आए ना, उसके ऊपर आपको लाल जो धागा है वो लपेट देना है हनुमान जी के सामने और उनके चरणों में आपको रख देना है। मंदिर में उनके चरणों में आपको रख देना है। अब आपको दीपक प्रज्वलित करना है और उसके बाद राम नाम का आपको 108 बार जाप करना है। देखिए, श्री रामचंद्राय नमः का भी आप 108 बार जाप कर सकते हैं। 108 बार जाप करने के बाद अब आपको ओम हन हनुमते नमः इस मंत्र का भी कम से कम 11 बार आपको जाप करना है और उसके बाद अंत में आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करना है, ठीक है। अब आपने जो पत्ता और धागा रख रखा हुआ है उसे उठाएं और आपने जो दीपक लगा रखा है ना उसके ऊपर से 7 बार आपको वारना है और आपकी जो भी मनोकामना है वो आपको बोलना है। जो भी, केवल एक मनोकामना बोलनी है और ऐसी मनोकामना बोलनी है जो परिपूर्ण हो जाए। ऐसा नहीं है कि हमको 10 करोड़ दे दो, 5 करोड़ दे दो, 1 करोड़ दे दो, ऐसा नहीं। जो भी आपके जीवन में विघ्न आ रहे हैं उन्हें दूर करने की प्रार्थना करनी है। नौकरी चाहिए तो नौकरी लग जाए, यदि घर में क्लेश हो तो क्लेश खत्म हो जाए, इस प्रकार से आपको प्रार्थना करनी है। यदि व्यापार में कुछ भी समस्या आ रही है तो वो दूर हो जाए, तो आपको ऐसी प्रार्थना हनुमान जी से करनी है। अब आपको क्या करना है, वो जो धागा है वो निकाल लेना है और आपके सीधे हाथ में बांध लेना है। ध्यान रखें, जब गठान बांधेंगे ना आप, तब हनुमान जी के सिंदूर की एक टीकी भी आप गठान में लगा सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से ये उपाय करना है और अब आपको हनुमान जी के उस दीपक से आरती करना है। इस प्रकार से आपको उपाय करना है। ये धागा तब तक लगा रहने दे जब तक आपकी मनोकामना परिपूर्ण ना हो जाए। ध्यान रखें, ये जो धागा है आपको कम से कम 5 मंगलवार तक पहने रखना है और उसके बाद भी आप पहने रख सकते हैं। इससे आपकी मनोकामना बहुत जल्द ही परिपूर्ण हो जाएगी। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।